हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स की यूटूब एच्चुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है, आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे, काइमोरल फॉर्ट टेबलेट्स के बारे में, तो हम सिखेंगे ये टे इंडिकेशन्स को सिखेंगे डिटेल में, तो एक्सवर्ट लेक्चर बायमर सर, असिस्टम प्रॉफेसर और फार्मरोक्स, थैंक यू फार्मरोक्स फेमिली अपडेटेट रही है, फार्मरोक्स के साथ, एक्सेस करिये स्टडी माट्रियल, टेस्ट सीरीज और वीडियो ले और वो भी काफी सरेल वासा में, एक साल तक अफॉर्डिबल प्राइस के अंदर, फार्मरोक्स के मोबाइल अप्लिकेशन के उपर, कि जो एंडूइड अप्लिकेशन है, गूगल प्ले स्टार पे, एपल आइफ़ोन एफ़े, एप स्टार पे, लिंक आपको डिस्क्रिप् बॉक्स में दे दी है, तो अब समझते हैं, काइमोरल फॉर्ड टैबलेट्स के बारे में, तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है, कि जिसको हम कह सकते हैं, एनलजेसिक्स, एंड इसके अंदर जो है वो एंजाइम्स आये है, कि जब ये टैबलेट बनाए जादे तो उसके मैनिफेक्चर्स के हम बात करें, तो टॉर्रेंट फार्मसेटिकल ये टैबलेट को जो है वो मैनिफेक्चर करता है, टॉर्रेंट फार्मसेटिकल के बारे में समझे, तो ये एक इंडियन मल्टिनेशनल फार्मसेटिकल कंपनी है, कि जिसके ओनर है टॉर्रेंट ग्रूप औ अंदर गुजरात तो यह जो फार्मा कम्पनिय उसको प्रमोट की गई बाई यूएन महिता के सरवात में यह जो थी एज़ ट्रेनिटी लेबरेटरिस के नाम से था और उसके बाद उसको रिनेम करके टॉरेंट फार्मसोटिकल से इसा नाम दिये गए कि यहाँ पे आप देख सकते है कि टॉरेंट फार्मसोटिकल उसके मैनुफेक्चर है तो यहाँ पे आप प्रॉपर अब उसकी लेबल की हम स्टडी करते है सबसे पहले तो यहाँ पे लिखा है आरेक्स मलब कि यह एक प्रिस्क्रिप्शन बेज मेडिकेशन है और साथ उसाथ यह रेड लाइन भी इसका मतलब होता है कि यह प्रिस्क्रिप्शन बेज मेडिकेशन है और सीड्यूल एच के अंदर यह मेडिकेशन है कि यहाँ पे आप देखो कि यह टेबलेट का जो लेबल है उसके पीछे यहाँ पे वर्निंग लिखे हुई है तो यह वर्निंग इसका मतलब यह है कि यह मे इटेल में बेच सकते हैं, फिर बाकी उसकी storage condition में देखें, तो ये tablet को आपको 25 degree या फिर उससे कम temperature के आसपास जो है वो store करना है, dry place पे रखना है, एंड बच्चों से ये medication को दूर रखनी है, फिर यहाँ पे लिखा है कि anti-read coated ये tablet है कि जिसके अंदर, trypsin and chymotrypsins, जो enzyme से सुझके एक लाख जितने armor units जो है वो present है, और torrent pharmaceuticals जो है वो इसके manufacturer के यहाँ पे लिखा है कि torrent pharmaceutical limited और यहाँ पे Rx देख सकते हैं आप कि जो prescription based medication का जो तरे का इमोरल फॉर्ट जो है उसका brand name है, doces के अंदर देखो तो यहाँ पे लिखा है कि doces is directed by physician, तो अग आगे समझते हैं, trypsin and chymotrypsin के बारे में तो what is trypsin and what is chymotrypsin, तो यह दोनों जो है वो proteolytic enzymes हैं और यह oral proteolytic enzymes कहे जाते हैं कि जो orally लिए जाते हैं खासकर अलग-अलग disease and disorders के treatment में तो यही enzymes को use किया है यह tablet के manufacture में कि जिसका brand name है chymoral fat tablet, तो यह medication या फिर यह जो enzymes क्या करते हैं, reduce करते हैं, inflammation के symptoms और साथो साथ जो pain होता है और जो susan होती है, तो वो symptoms को वो कम करता है, reduce करता है, कि जिसके करन, ऐसे सभी medical conditions के जिसके अंदर center में susan है, pain है and swelling है, तो उसको यह कम करता है, और यह क्या करता है, fast करता है recovery, कि जो acute tissue injuries होती है या फिर आपके body के अंदर किसे tissue के अंदर injury होती है, तो उसके बाद उसका faster जब healing होना और जो inflammation वह होती है, उसको भी कम करने के लिए काफी useful साभित होते हैं यह enzyme और इनके पास खासकर NL जैसे के anti-inflammatory reaction रहीती है हमारी body के उपर, तो trypsin and chymotrypsin के activity देखें तो उनके पास अलग-अलग 5 ऐसी activities है, जैसे कि एक anti-inflammatory reaction है उनके पास, कि जो reduce करता है inflammation दूसरी हम देखें तो anti-edematous activity उनके पास है कि जो inflammation को कम करने में help करता है, तीसरी activity हम देखें तो fibrinolytic के तौर पे भी यह काम करतेगी जो prevent करवाते हैं blood clothes को चौथा उनका एक role देखें तो वो antioxidant के तौर पे काम करके, oxidation की जो process होती है, वो inhibit करवाते हैं उनको रोकते हैं और पांचवा देखें तो analgesic activity है, कि जिसको कहा जाता है कि जो pain relievers का काम करती है, reduce करती है pain को, जो दर्द वगिरा होता है, उसको कम करने वाली यह medicine या फिर ऐ ऐसा enzyme हम कह सकते हैं, तो यह enzyme के पास यह 5 अलग-अलग activities है कि जिसको utilization करके हम अलग-अलग conditions के treatment कर सकते हैं, तो working के बारे में समझे तो यह enzymes किस तरह से काम करते हैं, तो यह proteolytic enzyme है, और proteolytic enzymes का मतलब यह होता है, कि यह enzymes क्या करते है, breakdown करते है protein को, कि जो protein का जो एक बड़ा molecule होता है, उसको breakdown करेंगे, उसको तोड़ देंगे और उसके छोटे-छोटे small fragments के अंदर उनको convert कर देते हैं, तो इस तरह से यह अपना काम करता है, special की जो proteolytic enzyme के तोर पे उसकी activity है, तो उसका पूरा process flow समझे, कि किस तरह से वो आपकी सूजन काम करेगा, तो सबसे पहले यह पे जो point है, वो समझे कि उसने क्या किया, enzyme ने breakdown कर दिया protein का small components के अंदर, कि जो protein का giant molecule था, उसको चोटे-चोटे small components के अंदर उसने जो है वो transfer कर दिया, convert कर दिया उनका breakdown करके, फिर यह जो small components तयार हुए protein के, वो कहा पे जाएंगे तो वो जाएंगे हमारे blood के अंदर, और आगे absorption उनका होगा, कि जो blood के अंदर आ जाएंगे और blood के थुरू, फिर आगे उनका absorption होगा, absorption होने के बाद, क्या होगा, यह जो protein है, increase करेंगे blood supply, कि जहाँ पे आपको susan वगेरा हुई थी, या फिर जहाँ पे आपको pain वगेरा हो रहा है, तो वो affected area में, कि समझे कि पे देख रहे हैं, कि यहाँ पे इस जगा पे हम देख सकते है, swelling जो है, वो देख सकते हैं, तो यह जगा पे आप यह क्या करेंगे, blood supply को increase करवाएंगे, अब यहाँ पे blood supply समझे कि increase होता है, तो दिरे दिरे यह condition, जैसे यह वाले leg में है, उस तरह से condition होती जाएगी, और य जो protein break हुआ, वो blood के अंदर जाता है, blood के अंदर जाने के बाद उसका absorption होता है, और absorption होने के बाद यह protein क्या करता है, जो small fragments के अंदर उसका breakdown हुआ है, वो affected area पे, कि यहाँ पे affect हुई है, यहाँ पे सूजन आपको देखने होता है, यह area पे जो हमारे blood का circulation होता है, वो करवात है, increase के जिससे सूजन जो है, वो दिरे-दिरे कम हो जाती है, तो जब कोई person यह medication लेता है, तो उसका swelling मतलब कि जो सूजन कम होती है, और सूजन के कारण होने वाले जो symptoms के समझे के आपको दर्द वगेरा होता है, pain होता है, तो वो कम होता है, तो basic use समझे, तो यह medication करती है, खासकर use की जाती है, और treatment के अंदर pain के, pain relief के तोर पे भी आप उसको use कर सकते है, और उसके इलाज में भी, कि समझे कि इस तरह से आपके body के अंदर surgeons देखने को मिल रही है, और उसके current pain हो रहा है, तो वो कम करेगा, swelling कम करेगा, कि swelling की treatment में use की जाती है, फिर अगर कोई surgery होई है, और surgery या फिर जो operations होते हैं, उसके बाद आपके body के अंदर pain रहता है, कोई ऐसे surgeon देखने को मिलती है, तो वो भी यह कम करेगा, और उसके इला healing of post-operative wound, मतलब कि जब कोई operation वगेरा होता है, और operation के बाद कोई ऐसे injury हो जाती है, कोई ऐसे traumas के condition आती है, और जो wound वगेरा होते हैं, उनके faster healing के लिए कि वो जल्दी से जो गाव होते हैं, वो रूज जाए अच्छे से, और गाव के रूजने की जो process होती है, जो क्रिया है वो काफी fast हो और जल्दी से patient recover हो जाए, तो उसके लिए भी ये medication जो है वो use की जाती है, तो इस तरह से आप देखो, कि कोई injury होई है, और injury के बाद वहाँ पे दर्द हो रहा है, इस तरह से body में अलग-अलग parts पे आपको pain और दर्द हो रहा है, कोई surgery या फिर trauma के बाद या या से कोई injury के बाद भी आपको pain हो रहा है, तो इस अभी condition में use की जाती है, अब जानते है कि उसके prescription कौन से अलग-अलग medical condition में लिखे जाते है, तो सबसे पहले ऐसी सभी medical conditions के जिनके अंदर center में एक pain आता है, और दूसरा inflammation की जहाँ पे ये दो conditions involved होती है, वो सभी medical condition में prescribe क जाती है, जैसे कि hematomas के condition के जहाँ पे blood जो है, वो clot होता है, और swelling होती है हमारे body के tissues के अंदर, तागे जो हमने देखा कि जो blood clot होने से ये medication prevent करती है, और साथ हो साथ ये क्या करता है, सूजन कम करती है, तो hematomas के जो patient होते हैं, उनको भी ये tablet prescribe की जाती है, second, edema, edema मतलब कि inflammation सूजन, कि आपके gums, मतलब कि आपके मसूडों के अंदर, दातों में दर्ध हो रहा है, और उसका region वहाँ पे सूजन हुई है, तो antibiotics के साथ कई बार, ये medication जो वो prescribe की जाती है, तिसरी condition, post-surgical trauma and injury, कि surgery के बाद कोई trauma or injury हुई है, तो उसके इलाज में भी use की जाती है, कि उस वक्त ये medication useful साबित हो सकते है, फिर post-hysterectomy healing, मतलब कि आपको faster healing लानी है, कि जब कोई uterus removal का operation किया गया है, या फिर cesarean हुआ है, women's के अंदर, कि जो बच्चे दाने के जो निकालने के जो हम बात करते है, गरबा से जो निकाला जाता है, surgery वगरा करके, या फिर c-section delivery होती है जो cesarean जो कहा जाता है, तो उसके बाद, जो अगर आपको faster healing provide करनी है, तो faster healing के लिए भी ये kymoral ford के जो tablets जो यूज की जाती है, फिर जो PID की जो हम condition करते हैं, कि जिसके अंदर जो Susan है, वो कम करने के लिए भी pelvic inflammatory disease के अंदर ये यूज की जाता है, छटा हम देखे तो, जो necrotic tissues होगे रहा होते हैं, कि जिसके अंदर dead cells दिखने को मिलते हैं, हमारी body की organs के अंदर, कुछ organs के अंदर कई बार ऐसा होता है, कि कोई injury के करान, या फिर कोई ऐसे medical condition के करान, वहाँ के जो cell होते है, वो dead हो जाते हैं, कि जिसको medical term में कहा जाता है, necrotic tissue, तो वो necrotic tissues के treatment के कि वहाँ पे उस जेगा पे फिर से blood circulation हो जाए, और नए skin वहाँ पे develop हो, वहाँ पे नए cell develop हो, tissues develop हो, तो उसके लिए भी ये useful है, साथवा condition की, जो cytica की जो हम condition कहते हैं, कि कि किसी भी एक side के spine से लेकर leg तक जो आपको pain होता है, तो cytica में भी ये prescribe की जाती है, आठवी condition हम द देखें, तो chronic respiratory condition, जैसे कि बार-बार आपके respiratory tract के अंदर, सुजन वगिरा आ जानी, जैसे कि अस्थमा की जो condition है, तो ऐसे condition में ये use की जाती है, और sore throat के treatment में कि, जब आपके throat के अंदर, घले में जब pain होता है, और साथो साथ सुजन होती है, तो उस वक्द भी काइमोरल फ पाइल्स कहते है, तो पाइल्स के लाज में जो pain होता है, और swelling होती है, तो उसको भी treat करेगा, ये काइमोरल फॉर्ट टैबलेट, तब उसके dose के बारे में समझे, तो dose अच्छे से समझना जरूरी है आपको, तो सबसे पहले आप समझो, कि patient के condition कैसी है, उसके according to dose दिया जात लेता है, कि समझो कि आपने ये एक टैबलेट ली है, तो ये टैबलेट के बाद ये second tablet कब लोगे, तो at least दो टैबलेट के बीच में रहेगा, और 72 hours के अंदर आपको ये दो टैबलेट लेनी है, तो एक टैबलेट समझो के लिए, फिर proper 36 hour हो गए, उसके बाद आपने second tablet ले फिर थर्ड टैबलेट लेनी है, तो फिर से 36 hour का time difference जो होना चाहिए, इस तरह से proper, जब 72 hours होते हैं, तो 72 hours में patient जो हो at least 2 टैबलेट जो हो लेता है, कि 3 दिन में 2 बार जो हो टैबलेट ये ले सकता है, तो ये उसका एक प्रथम dose है, second dose हम देखे, कि अगर patient के condition ऐसी है, कि थ उस वक्त हर 4 दिन में 1, कि जैसी 4 दिन होते हैं, तो आप ये टैबलेट लेते हैं, फिर दुसरे 4 दिन के बाद दुसरा टैबलेट ऐसे, every 4 days एक टैबलेट जो हो ले सकते हैं, और ये ले जाती है, खास कर before meal, खाना खाने से पहले, तो ये खास समझे, OD में कभी भी नहीं ल तो ये खास उसका dose आपको समझना है, आगे उसके कुछ side effects हम देखें, तो abdominal pain जैसा फिल करते हैं, कुछ patients, कि उनको stomach के अंदर abdominal pain या फिर bloating जैसा फिल होना कि, जैसे gas होता है और जैसे painful जाता है, ऐसे condition कई बार फिल करते हैं, ये टैबलेट खाने के बाद, कुछ cases के अंद कि आखो का जो अमरा बाग है, या फिर cornea का जो बाग है, वहाँ पे सुजन कुछ patient महिसूस करते हैं, कुछ लोगों के अंदर hyper sensitivity या फिर allergic reaction हो जाते हैं, कि अगर उनको chymoral for tablet के allergy है, या फिर proteolytic engine से उनकी उनको allergy है, corneal swelling हो सकती है आखों के अंदर, फिर stomach के अंदर भी pain हो सकता है, कुछ cases में diarrhea मनलब की दस्त हो जाते है, skin के उपर racist कि अगर किसे को allergy है, या फिर hyper sensitivity है, ये medication की, तो allergy हो जाएंगी, skin के उपर racist हो जाएंगी, eaching होना, मनलब की खुजली हो सकती है आपको वहाँ पर, कुछ cases में shortness हो जाती है, breathing के अंदर के, breathing जो है, वो काफी short हो जाएंगी, और stomach के अंदर indigestion, जैसे condition के, आपको जो हो heartburn जैसा feel हो सकता है, कई बार, या फिर indigestion, जैसे condition feel हो, तो ये सब side effects develop होते है, कुछ cases के अंद जरू, contraindications देखिए, तो कब ये tablet को use नहीं करने, तो सबसे पहले ऐसे condition, कि अगर आपको allergy है, कि trypsin या फिर chimotrypsin के आपको allergy है, तो ये medication को कभी भी use ना करे, या फिर proteolytic enzymes के आपको allergy हो जाती है, कि अगर ऐसी past history रही है, कि अगर आपको इसी proteolytic enzymes को use करते हैं, तो आपको allergy हो जाती है, इस तरह से, रैसिस हो जाते है, skin के उपर, तो उन लोगों को ये medication नहीं लेनी चाहिए, second, आपको hypersensidity है, काइमोरल की, फिर ऐसे patient की जिनको breathing के अदर already difficulty है, तो breathing difficulty वाले patient है, और ये tablet आप दोगे, तो और जदा breathing difficulty हो सकती है, जिससे उसके side effect की shortness of breathing, तो ये ख दियान रखे, चौथा हम देखे, तो अगर कोई patient anti-depressants ले रहा है, तो anti-depressants medications के साथ, काइमोरल for tablet को prescribe नहीं की जाती, फिर अगर कोई patient sleeping pill ले रहा है, तो भी उसको use नहीं करनी है, फिर अगर कोई आप allergic के लिए anti-histamines use कर रहे है, तो भी use ना करे, और अगर consumes कर रहे है, आप alcohol या फिर alcohol containing कोई medications use कर रहे है, तो भी ये tablet को use ना करे, या फिर अगर use करते हैं, तो ये सब medication को stop करे, और उसके एक वेक बाद है, या फिर 4-5 दिन के बाद ही ये medication को लेनी चाहिए, अब समझते हैं कि pregnancy में यूज करे या ना करे, तो proper caution के साथ यूज की जाते हैं, या या फिर breastfeeding period के अंदर है, तो खास कर एक बार जो gynecologist, तो अच्छे से आपको जो वो consult करने चाहिए, आपके doctor को, या फिर आपके gynecologist को, या फिर physician doctor को, कि अगर आप pregnancy के दोरान ये medication use करें, तो वो proper आपके baby की growth हो अगे ना देखेंगे, और जरूरत पढ़ने पर ही, ये tablets जो प्रिस्क्रेप की जाती है, वरना अगर risk है कोई, तो ये medication को use नहीं कर दोर, कभी भी आप self medication ना करना, कि अगर आप pregnant है, या फिर pregnancy conceive करने का try कर रहे हैं, तो या फिर breastfeeding period में है, तो ये medication का self medication ना करें, एक वार जरूर से आपके physician doctor, या फिर जो आपके gynecologist है, उनकी advice के बाद ही आप pregnancy में उसको use कर सकते हैं, तो ये था special video lecture about the chymoral for tablet, तो इसी तरह से अलग-अलग medications के basic use के बारे में सिखें, उनके dose, side effect, warning क्या रहेते हैं, contraindications क्या रहेते हैं, और वो भी काफी सरल बासा में, एक साल तक pharma rocks के mobile application पर भी, अब आपको ये facility मिल रही है, कि जो हमार लेक्चर्स होते हैं, उनके PDF, PPTs वगेर अक्सेस करें, affordable price में, pharma rocks के mobile application के उपर, कि जहाँ पे सिखें, अलग-अलग दवाईयों के basic use के बारे में, उनका side effects क्या होता है, कैसे उनको use की जाती है properly, तो pharma rocks के lectures, उनके PDF वगेर अक्सेस करें, अप उपर, ये नमबर पे WhatsApp भी कर सकते हैं, तो link आपको हमने description box के अंदर दे दी है, को Android user Android app download कर सकते है, iPhone user app store से, link description box में मिल जाएगी, so good luck and all the best.